दोस्तो आज का ये वीडियो अगर तुमने पूरा देख लिया और आच्छी तरह से समझ लिया तो आने बाला 5 या 7 साल के अंदर तुम्हें एक आमीर इनिशान बन जाओगे So let's go सबसे पहले हम देखते हैं कि एक इनिशान की गरीब होने का रीजन क्या है नमबर वान खुदको गरीब समझे नमबर टू अंदानी आठानी और खर्चा रुपेया नमबर थ्री खुदको आमीर दिखाना भाई अगर ये तीनों आदत तुमारे अंदर है तो तुम जिन्दगी में कभी भी आमीर नहीं बन सकते आज इंडिया में 140 करण लोग है उसमें सिर्फ एक परसेंट लोग आमीर है और बाकी 99 परसेंट लोग गरीब है क्यों जानते हो क्योंकि ये गरीब लोग गर्दन की नीचे वाला हिस्सा से मेहनत करता है और आमीर लोग गर्दन की उपर वाला हिस्सा से मेहनत करता है जिन्द की जीना और गरिब लोगों को इस दुनिया में कोई नोटीज नहीं करता है। भाई गरिब गर में पैदा होना कोई गुणा नहीं है। और जिन्द की भर गरिब रहकर मर जाना ये गुणा है। इसलिए आज तुम जिस सीच्वेशन में हो उससे बाहर निकलने के लिए कोशिस करो। और एही आज का कोशिस आगे जाकर तुम्हें आमीर और कामियाब बनाएगा। बोस एक इनसान आमीर बनकर जिन्दिकी जिएगा या गरिब बनकर जिन्दिकी जिएगा ये डिपेंड करता है उसकी सोच का उपर। अब इसका उपर तुम्हें एक छोड़ा सा एक्जामपेल देता हूँ। इसे धैंज सुनो। एक आमीर इनसान के पास जब पैसा आता है तो वो सोचता है पहले मैं इस पैसो से इन्वेस्ट करूंगा। और इन्वेस्ट करने का बाद जो पैसा बचेगा उस पैसो से मैं घर का खर्चा निकलूंगा। और एक गरिब इनसान के पस जब पैसा आता है तो वो सबसे पहले उस पैसो से घर का खर्चा निकलते हैं और उसके बाद उसके पास जो पैसा बचता है उस पैसो को भो इंवेस्ट करते हैं तो भाई आप तक तुम समझ गए होंगे कि एक गरीब इनसान आमीर क्यों नहीं बन पाते हैं और इससे भी बरीबत एक गरीब इनसान ये सोचता है कि आज मैं जो काम कर रहा हूँ इसके लिए आज मुझे क्या मिलेगा और एक आमीर इंसान ये सोचता है कि मैं आज जो काम कर रहा हूँ मुझे आज से 5 साल या 10 साल बाद क्या मिलेगा और यही सोच एक इंसान को गरिब या आमीर बनाता है और जिस दिन दुनिया की हर गरिब इंसान ये सोचना चलू कर देगा कि आज जो मैं काम कर रहा हूँ, मुझे आज से 5 साल या 10 साल बाद क्या मिलेगा उस दिन दुनिया की हर गरिब इनसान आमीर बन जाएगा और जिन्देगी में आमीर बनने के लिए बहुत कुछ करने का जरूरत नहीं है बस अपने खर्चों पर ध्यान दो ताकि आमदनी अठनी और खर्चा रूपया ना हो जाए मतलब जितना तुम कमाते हो उससे जदा खरच ना हो जाए और खरच करने का बाद जितना पैसा बचेगा उस पैसो से कुछ ऐसा खरी दो जो तुमें और पैसा देगा भाई आमी लोगों का पैसा उनके लिए काम करते हैं और गरिब लोग पैसो के लिए काम करते हैं एक कहवा थे कि लोग कहते है कि पैसा आये तो में कुछ करूंगा और पैसा कहता है कि तुम कुछ करके दिका तब में तेरे पास जाऊंगा तो भाई moral of the story तुमें कुछ पानने के लिए कुछ करना पड़ेगा और तबी तुम कुछ पास सकते हो तो भाई दुनिया से हटकर तुम कुछ बनना चाते हो तो दुनिया से हटकर तुमें कुछ करना पड़ेगा और अगर तुम सच में जिन्दगी में आमीर बनना चाते हों तो आज इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी टीप्स बताया वो सब कुछ तुमें फोलो करना पड़ेगा चलता हूँ इस वीडियो को लास तक देखने के लिए दिल से धांकी वास और हाँ चैनल को सब्सक्राब करने के लिए भी बाबाई